दोस्तों, भीख और चंदे से आतंक की फैक्ट्री चलाने वाला मुल्क पाकिस्तान, जो कि अपने आप को धर्म का दुनिया में सबसे बड़ा ठेकेदार समझता है, आज खुद अपने कुकर्म के फल से परेशान है। अब पाकिस्तानी सरकार पैसों के लिए IMF और दूसरे देशों के पास जाकर अपना इज्जत बेच रही है।
उसके अलावा आपने अपनी डॉलर के रिजर्व्स में इजाफा नहीं किया। आपने तरसीलात ज़र जो बैरून मुल्क से पाकिस्तानी भेजते हैं उनमें इजाफा नहीं किया। आपने कर्ज़ों में इजाफा कर लिया है। कर्ज़े आपके 80 बिलियन डॉलर से 120 बिलियन डॉलर पे चले गए। तो जो आप बॉन्ड बेच के दुनिया से डॉलर हासिल करते हैं वो आपके बॉन्ड भी नहीं बिकेंगे। कर्जे जो फौरी तौर पे अदा करने हैं वो भी एक इमरजेंसी पेमेंट है, जो उन पे सूद अदा करना है वो भी इमरजेंसी पेमेंट है। तो पाकिस्तान ने अपने आप को डॉलर में इमरजेंसी के लिए तैयार नहीं किया हुआ। जो आपने कोरोना से निपटना है उसके लिए पैसे नहीं हैं, जो आपने इंपोर्ट करनी है उसके लिए पैसे नहीं हैं, जो आपने फौरी तौर पे प्रोक्योरमेंट करनी है यानी लोकल प्रोक्योरमेंट करनी है हुकूमत ने, उसके लिए पैसे नहीं हैं, जो आपने सूद अदा करना है उसके लिए पैसे नहीं है, जो आपने कर्ज की वापसी अदा करनी है वो पैसे नहीं है। और इस सूरत हाल में आपका जो डेट स्टॉक है, कर्जों का जो हुजम है, वो बड़ी तेज़ी से बढ़ेगा। ये है असल वार्निंग।